नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। कुशीनगर में जिस तरीके से Samajwadi Party और भाजपा के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प देखने के लिए मिली, उस झड़प को देखते हुए अब उनचास लोगों समेत स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्रा मौर्य और उनके बेटे अशोक मौर्य के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, संघमित्रा मौर्य और उनके बेटे यानी स्वामी प्रसाद मौर्य के बेटे जो है अशोक मौर्य के साथ उनचास और अलग अलग लोगों पर जो है प्राथमिकी दर्ज कर दी गई है, क्योंकि इन सभी लोगों का नाम जो है कहीं ना कहीं उससे जुड़े हुए मामले से आ रहा है, जिस पर ये लगातार टिप्पणियां करते नजर आ रहे हैं। आखिर कुशीनगर में ऐसा क्या हुआ था, इस पर किस तरीके से बयानबाजी आई है, आपको पहले बयानबाजी बता देते हैं, फिर आपको हम पूरा मामला बताएंगे कि ये पूरा मामला क्या है। सबसे पहले हम आपको बता दें कि पहला जो बयान आया था वो स्वामी प्रसाद मौर्य का आया था, जिन्होंने ये कहा था कि सुरक्षा कारणों से मैं कुशीनगर में प्रचार के लिए यात्रा करते समय अपने से अलग कार में बैठ गया। भाजपा कार्यकर्ता वहां लाठी, डंडे, पत्थर और बंदूक लेकर बैठे थे। उन्होंने मेरी कार पर हमला किया। BJP के संरक्षण में हो रही है ऐसी घटनाएं। तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य ने जो है बहुत ही उन्हें गंभीर आरोप लगाया कि BJP के चलते जो है उनके ऊपर, उनकी गाड़ी पर जो है वार किया गया है। और इसी के संबंध में आपको बता दें कि BJP की ही सांसद है संघमित्रा मौर्य, स्वामी प्रसाद की बेटी है। स्वामी प्रसाद मौर्य Samajwadi Party में है और संघमित्रा मौर्य जो है भाजपा में है। तो संघमित्रा मौर्य ने भी BJP पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा Uttar Pradesh के फाजिलनगर विधानसभा क्षेत्र में Samajwadi Party और प्रत्याशी स्वामी प्रसाद मौर्य ने उन्हें मारने के इरादे से हमले का आरोप का जो है लगाया। स्वामी प्रसाद मौर्य ने आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी ने उन पर हमला करवाया है। तो वहीं BJP नेताओं का दावा है कि हमले की शुरुआत जो है सपा के नेता के समर्थकों की तरफ से की गई है। तो फाजिलनगर विधानसभा क्षेत्र सुरेंद्र सिंह कुशवाहा BJP के उम्मीदवार हैं, अब उनके ऊपर जो है यह आरोप लगाए जा रहे हैं। इसी बीच अब BJP की जो सांसद है और स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी है संघमित्रा मौर्य, उन्होंने पिता के समर्थन में सामने आ गई है। जो कल तक ये कह रही थी कि मैं अपने पिता के साथ किसी तरीके का कोई प्रचार नहीं करूंगी, जो कल तक ये कह रही थी कि राजनीति अलग है, रिश्ते अलग है, मैं राजनीति और रिश्तों को एक साथ मिक्स नहीं करती, राजनीति अपनी जगह पर है, पार्टी अपनी जगह पर है, रिश्ते अलग अपनी जगह पे है, मैं घर में अपने पिता के साथ एक पुत्री की तरह रहती हूँ, इसमें किसी तरीके का मनमुटाव नहीं है, मैं अपने पिता के लिए किसी तरीके का कोई प्रचार नहीं करूंगी। अब वही संघमित्रा अपने पिता के लिए समर्थन में उतर आई है। उन्होंने कहा है कि BJP शांति दंगा मुक्त राज्य की बात करती है, लेकिन BJP उम्मीदवार ने मेरे पिता के ऊपर हमला किया। मैं अपील करती हूं कि फाजिलनगर के लोग मेरे पिता को Vote देकर अपना समर्थन दिखाया। तो साफ तौर पर पिता के लिए प्रचार नहीं कह करूंगी कहने वाली संघमित्रा मौर्य ने इनडायरेक्टली अपने पिता के लिए लोगों से Vote की अपील कर दी और Vote भी मांग लिया है। उन्होंने कहा कि जनता तीन मार्च को BJP को सबक सिखाएगी। जी हां, संघमित्रा मौर्य का यही बयान है कि तीन मार्च को BJP को सबक सिखाया जाएगा, यानी साफ तौर पर BJP में होकर BJP के खिलाफ संघमित्रा मौर्य ने बोलना शुरू कर दिया है। और संघमित्रा मौर्य ने इस चुनाव में BJP का नहीं बल्कि अपने पिता की उम्मीदवारी का समर्थन किया, जो साफ तौर पर देखने के लिए मिल रहा है। उन्होंने आगे भी इसे लेकर टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि देखा जा सकता है कि कारों को कैसे नुकसान पहुंचाया गया है, लोग घायल हुए हैं। मैं जब अपने पिता से मिलने दिए जा रही थी तब BJP कार्यकर्ताओं ने मेरे काफिले को भी घेरा था और इसके बाद मैंने जो है इस तरीके से मैंने देखा और उसके बाद मैं आगे बढ़कर आ गई। अपने पिता की खबर जब मैंने सुनी कि उन पर अटैक किया गया है तो साफ तौर पर आप देखिए किस तरीके से गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। तो वही आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने भी इसे लेकर टिप्पणी की है। पूर्व कबीना मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने मंगलवार को दावा किया था कि उन्हें रोड शो के दौरान काफिले पर हमला हुआ और गाड़ी को नुकसान पहुंचाया गया। हमले की सूचना के बाद Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने प्रतिक्रिया भी दी थी। उन्होंने कहा था कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी पर हुआ हमला हारते हुए लोगों के अति निंदनीय हरकत है। ये हमारे सपा गठबंधन से हर दल के कार्यकर्ता उनके नेताओं के ऊपर किए गए हमले के समान है। सब मिलकर इसका जवाब बाकी दो बचे हुए दो चरणों में भाजपा को देंगे और भाजपा को जीरो कर देंगे। इस सरकार से किसी भी कार्रवाई की अपेक्षा करनी बेमानी है और ऐसे में जब उन्होंने कहा था कि सरकार से किसी कार्रवाई की अपेक्षा करनी ही बेमानी है, तो ऐसे में सरकार की तरफ से कार्रवाई की गई है। उनचास लोगों समेत संघमित्रा मौर्य और स्वामी प्रसाद मौर्य के बेटे अशोक जो है मौर्य, उसके साथ ही और जो है टोटल उनचास लोगों पर अलग अलग मामले पर इस तरीके से जो है FIR दर्ज किया गया है और आगे इस मामले की जांच की जा रही है। तो साफ तौर पर आप देखिए कि बागी सुर अपना लिए गए हैं। साफ तौर पर जो है कल तक जो बयान दिए जा रहे थे वो आज बयान आते आते बदलते नजर आए हैं और इसे लेकर लगातार जो है परेशानी देखने को मिल रही है। आखिर क्या वो मामला था, किस वजह से Samajwadi Party और BJP के बीच में जो झड़प का मामला बताया जा रहा है, कुशीनगर में ऐसा क्या कुछ हुआ था, फाजिलनगर में ऐसा क्या कुछ हुआ था, इसके बारे में हम आपको थोड़ा और विस्तार से बता देते हैं। बता दें कि कुशीनगर में मंगलवार यानी कल जो है पद प्रतिष्ठा और झंडे की लड़ाई खुलकर सामने निकलकर सामने आई। Uttar Pradesh में पांच चरणों का मतदान हो चुका है। कहीं भी इस तरीके की बड़ी झड़प देखने के लिए नहीं मिली थी, छोटी मोटी लड़ाइयां देखने के लिए मिली थी, लेकिन अब बचे हुए दो चरणों के मतदान है और उससे पहले इस तरीके का हाल जो है देखने के लिए मिल रहा है। बता दें कि यहाँ फाजिल नगर में सपा और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच मारपीट हुई थी। आरोप है कि रोड शो के दौरान पूर्व मंत्री और फाजिल नगर से सपा प्रत्याशी स्वामी प्रसाद मौर्य के काफिले पर हमला किया गया था और पथराव में काफिले की कई गाड़ियां के शीशे टूट गए थे। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जिस जो गाड़ी थी उसमें स्वामी प्रसाद मौर्य मौजूद नहीं थे। उन्होंने यह बयान दिया कि सिक्योरिटी पर्पज से वो अपनी गाड़ी में नहीं बल्कि दूसरी गाड़ी में सवार थे। अब ये भी बात जानने की समझ में आ रही है कि आखिर सिक्योरिटी पर्पज बात समझ में आती है, लेकिन उन्हें कैसे पता था कि उनकी गाड़ी पर हमला होने वाला है, किससे पहले ही वो दूसरी गाड़ी में जाकर बैठ गए। वहीं भाजपा कार्यकर्ताओं ने आपको बता दें कि स्वामी प्रसाद के समर्थकों पर पथराव करने का आरोप लगाया है कि पहले जो है उनकी तरफ से पथराव किए गए, जिसके बाद जवाबी कार्रवाई की गई। यहाँ भाजपा के सुरेंद्र सिंह कुशवाहा चुनाव लड़ रहे हैं और ये घटना खलवापट्टी गांव का है। इस घटना के बाद स्वामी प्रसाद मौर्य और उनके समर्थक धरने पर बैठ गए थे। आसपास फोर्स तैनात कर दी गई, पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंच गए। उसके बाद जो है समझाया गया, बुझाया गया, उसके बाद वहां से हटाया गया, क्योंकि जो छठे चरण के मतदान के लिए जो प्रचार की सीमा थी, जो वक्त था वो गुजर रहा था और ऐसे में उस वक्त के बाद किसी को भी बैठने या प्रचार करने की अनुमति नहीं थी, तो पुलिस को समझा बुझाकर इन्हें वापस भेजना पड़ा। दरअसल स्वामी प्रसाद मौर्य रोड शो कर रहे थे, उनका काफिला जब खलवापट्टी गांव के पास पहुंचा तो सामने से भाजपा के कार्यकर्ता आ गए। इस दौरान सपा और भाजपा के कार्यकर्ताओं में भिड़ंत देखने के लिए मिले। इस भिड़ंत के बाद अपने पिता के लिए Vote मांग रही भाजपा सांसद संघमित्रा मौर्य भी खुलकर अपने पिता के समर्थन में उतर आई, जो कल तक ये कह रही थी कि मैं अपने पिता के लिए प्रचार नहीं करूंगी, मैं अपने पिता का समर्थन नहीं कर रही हूं, मैं BJP के लिए हूं और BJP का समर्थन करूंगी। उन्होंने भाजपा कार्यकर्ताओं को ललकारते हुए कहा कि भाजपा शांति दंगा मुक्त प्रदेश की बात करती है, लेकिन BJP प्रत्याशी ने मेरे पिता पर हमला किया है। बता दें कि संघमित्रा ने यहां पर भी अपने पिता का बचाव किया और कहा कि हमला हुआ है, ये बात पिताजी नहीं कह रहे, ये सड़क पर दिखाई दे रहा है, गाड़ियां किस तरह तोड़ी गई, लोगों के सिर में किस तरह खून बह रहा है, लोगों के पैर किस तरह से टूटे, हमारे पिताजी को किस तरह चोट आई है। वे भारतीय जनता पार्टी को दंगा और शांतिमुक्त प्रदेश की बात करते हैं, आज उसी के प्रत्याशी ने हमारे पिता पर हमला किया है। आज मैं खुलेआम यहाँ पर कहती हूँ कि फाजिलनगर की जनता तीन मार्च को ऐसे हुड़दंगियों को हुड़दंगियों को सबक सिखाई और स्वामी प्रसाद मौर्य जी को Vote दे, अपने मतों से विजयी बनाकर उनकी दबंगई को उनके घर के अंदर बंद करवाई जाए। तो साफ तौर पर देख रहे हैं कि आप अपने पिता के लिए जहां पर छुपकर वो प्रचार कर रही थी, उनके ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे थे, तो उन्हें काफी तकलीफ थी कि आप मेरे ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं, मैं किसी तरीके के कोई प्रचार नहीं कर रही। आज वो खुलकर प्रचार कर रही है और अपने पिता से, अपने पिता के लिए लोगों से Vote मांग रही है, Vote करके अपील करके उन्हें जितवाने की बात कह रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि मुझे कुशीनगर से पता चला कि पिताजी पर हमला हुआ तो मैं आ रही थी तो मेरे पीछे बाजार में हमें भी घेरा गया और जब वहां पर पुलिस पहुंची तो पांच गाड़ियों की फोर्स हमें लेकर बचा कर लेकर आई है। वहां पर BJP के कार्यकर्ताओं ने एक महिला को भी घेरा जो खुद BJP की सांसद है। इसलिए मैं फाजिलनगर की जनता से कहती हूँ कि इस बार स्वामी का साथ दे। तो साफ तौर पर देखिए कि Vote मांगने का तरीका क्या है कि इस तरीके से कहानी गढ़ी गई, पूरे जो है इस पर मामले पर जांच चल रही है, कार्रवाई कर रहे थे कि कार्रवाई की अपेक्षा करना इस सरकार से बेवकूफी है, लेकिन कार्रवाई अब जो है देखने के लिए मिल रही है। कार्रवाई ऐसे कि उनचास लोगों समेत स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्रा मौर्य, उनके बेटे अशोक मौर्य के ऊपर जो है FIR दर्ज कर लिया गया है और इस पूरे मामले की छानबीन की जा रही है कि किस तरीके से इस मामले में झड़प की गई, क्योंकि दोनों ही पार्टी एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं और ये धरना प्रदर्शन कर रहे थे, बैठ रहे थे रास्ते में। और जो है BJP कार्यकर्ताओं का भी कहना है कि पहले उनके तरफ से जो है पथराव किया गया, जिसके बाद जवाब में जो है इस तरीके से पूरा दंगा जो है भड़क गया। तो अब ऐसे में इस पूरे मामले की जांच की जा रही है, लेकिन सबसे पहले लपेटे में आने वाली संघमित्रा मौर्य और स्वामी प्रसाद मौर्य के बेटे अशोक मौर्य है, जिन पर अब FIR दर्ज कर लिया गया है। अब इस पर कार्रवाई की जा रही है, जांच की जा रही है, किसकी गलती है, क्या जिम्मेदारी है, आने वाले वक्त के साथ साफ हो जाएगा। ऐसे में आपको बता दें, स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी कहा कि आज निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्धारित रूट मार्ग पर सपा का चुनावी रोड शो हो रहा था और इसे सुनियोजित साजिश के तहत भाजपा के लोग लाठी डंडा, हथियार और पत्थरों से व्यवस्थित होकर सामूहिक रूप से हमला बोले हैं, जिससे मेरी गाड़ी बुरी तरह से ग्रसित हो गई है। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं किस तरीके की बयानबाजी की जा रही है। कई बार जो इस तरीके के गंभीर आरोप लगाए जाते हैं Samajwadi Party के तरफ से सपा पर, लेकिन बाद में पुलिस की तरफ से या जो उच्च अधिकारी होते हैं उनके तरफ से बताया जाता है किस तरीके से आरोप जो है झूठे हैं, इसका किस तरीके से कोई वास्ता नहीं है, जिसके बाद जो ट्वीट्स हैं वो ट्वीट्स भी डिलीट किए जाते हैं। इस बात की जानकारी सभी को है। तो अब ऐसे में इस पूरे मामले पर क्या कुछ टेक आता है, इस पूरे मामले पर क्या कुछ निकल कर निष्कर्ष सामने आता है, ये तो आने वाले वक्त के साथ साफ हो जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए FIR संघमित्रा मौर्य और अशोक मौर्य पर दर्ज कर ली गई है। साथ ही उनचास और लोगों पर भी मामला दर्ज किया गया है। मामले में क्या कुछ निकल कर आएगा आने वाले वक्त के साथ साफ हो जाएगा। तब तक के लिए इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।